शंक को इंगलिश में काँच कहते हैं तुलसी के पत्तों को इंगलिश में बेजल लीप्स कहते हैं जनेव को इंगलिश में इसक्रेड त्रैड कहते हैं next step रूई की बाती को इंग्लिश में cotton wick कहते हैं cotton wick कपूर कपूर को इंग्लिश में camphor कहते हैं camphor अगर बत्ती को इंग्लिश में joystick कहते हैं तो दोस्तो अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें